अज नाक पंचमी है तो क्या कुछ कहा शाग है भगवान शिख के वारे में? देखे क्या है ना अज नाक पंचमी इसलिए सबको बहुत बहुत मुबारक हो मैंने एक पैंटीस रुपे का पैप यूनो प्रशाद चड़ाया था और भगवान से मांगा था कि अच्छा बॉइफ्रेंड अच्छे दोस्त मिले और जब मुझे इतने अच्छे बॉइफ्रेंड अच्छे दोस्त मिले तो मैंने कहा तो मैंने कैसे मिले तो बता जैसा प्रसाद चड़ा थे 35 का तो वैसी मिलेंगे ना आप समझ रहे हो 200-400-1000 का चड़ा थी तो और थोड़ा अच्छा हो जाता बापुडी क्या चड़ाओं क्या चड़ाओं बोलता है दुच्छाओं बहुत अच्छा अरे दिली दूर है इतना आसान नहीं है वो उनकी फैमिली है लेकिन वो रिष्टे के लिए नहीं थी वो सिफ डिनर ही था एक देखे आदिल बहुत अच्छा लड़का है वो दीरे-दीरे हर अपनी फैमिली से एक-एक-एक करके मिला रहे वो रिष्टे के लिए नहीं था उनको सिर्फ मुंबई में आये थे तो थोड़ा घुमारे-फिरारे और एक डिनर किया है जो मैं सोच रही थी वो तो बिल्कुल नहीं हुआ है तो क्या कुछ बार सोच रही थी? अंगल सुधर पिना देंगे मैं सोचिए मगसर बिनाओगे शादी की बात करोगे बर्दा गभा गभा खारा खारे थे सब आपकी फैमली ने क्या कहा राखी जी से मिलने के बाद यह आखब एक फोटो लिये और चले गए और ये मुझे एक सेकंड के लिए उनने बहू नहीं बोला गभा मंढ़ा सास्टान बहुला सानू बोला कि क्या है लुए разм razorma संते क्या जानों ट यह त है तुम कहा तै क्या वाह बादा तो मारे आंटे ने बहु बोला कि मा इंए ब बोला बोला यह प्यार कर दो अभी बना दो इसको ढोड़ा सवाल प्रैक्टिस करें बोले तो आदिल ही होता है ना मैं तुम्हारी भीवी मतलब दो कि अधियर लो तुम क्या पोल रहा है कि अ बोल रहा है कि अधियर कंफिस हो डाइव शुड़ो तुम मेरे नाग में तुमारी नागिन चलो नाचते हैं अरे वैसा गंदा तोड़ी है नाग इसी करता है पापा मैं तुम्हें डशूँ और रोज दस्ती तो रहती हो और तुम रोज चूशते रहते हो मेरा खून तो ना है यह बढ़ चट चो तो बहुत गंदा है भाई बहुत गंदा गिया बहुत गंदा तु बहुता है इस कि अमीट वह पूर कि मुट्टा को लाल चठ्था को लोग ब्लॉक तरे देख नहीं होने त्यों क्या किया पंदा प्रेंणिंग चल रहा है और क्यों रिजन क्या है वो लंबी दाड़ी बड़ा दिया रोमेर अमेर नहीं दिख रहे इसलिए रिजन क्या है रिजन तो बताओ भाई आमिर खान कबसे डरने लग गए आमिर खान को बोलो दरने की क्या जरूत है मेरा फ्रेंड है आमिर खान और लाल चड़ा ना लाल सिंग चड़ी लाल सिंग बोलती हूँ अगर आप लोग ने दिखा आना मा के साम में आत्मत्या कर लूंगी अगर आप लोग ने शरी वो तंक यह ना वो सब नहीं बाबा लाल सिंग चड़ा यह कोई थे क्या मैं नहीं पता नहीं कोई मंत्री मंत्री होगे या कोई हमारे पुराने जमाने के रियल परसंद के उपर है देखो मुझे मालूम नहीं है मुझे मूदी जी के बारे में बोलो तो मुझे मालूम है और मैं और उनको और किसी को जानते बापु के बारे में मालूम है तो मुझे इनके बारे में नहीं मालूम है तो में क्या बोलू है ना कॉन्ट्रployn damage induism के बारे में कुछ दिखाएं इसलिए बडूट करें इसलिए नहीं अमिर खान तो ब्रेव है और और आमिर कान किसी से डरते नहीं है उनकी फिल्म में तो डेफिनेटली reactors होती है भाई मैं तो नहीं बोलते हैं तो आप उसको काड़ दो सीन को और रिलीस करो आमिर खान तो ब्रेव है और आमिर खान की एक बार फिल्म आती है वो तो सब को मात दे जाती है आसमान चुझाती है नोटों की भारिश होती है क्या तुम लोग को मालूम हैं क्यों कि खुछ सब नहीं बिलकुल बताव मैं बिसा कि आसनम को यहां पकड़ें मेरी जहाते हो तो साौथ हैं कि अच्छे होते हैं पुलाइड होते हैं शांत होते शूट बूट पाइन के भार नहीं निकलते हैं जैसे घर में और स्लिपर तो अर्बो खर्बो इतने पैसे कमाते हैं लेकिन वह आप उनके घर में जाके दो को बीवी बच्चों के पास रहते हैं जादा गर्फरेंडों के बीचे भागते नहीं है इतने शरीफ हीरो है साउथ के अपनी बीवियों को सताते नहीं है बीवी घर में है बच्चे घर में है उनको घुमाने फिराने लेके जाते हैं और उनके साथ इमानदारी से रहते हैं घर में बीवी घर वाली बाहर वाली बि तोड़ देते हैं और दूसरी हिरो इन आ गई उसका शिकार करके आगे बढ़ जाते अब बोलो मैं भी हूं क्या अभी बोलो मैं भी हूं क्या अभी बोलने के वज़े यह बोल दो कि आदिल जैसे होगी बात-पतम मैं भी ऐसे ही तो तुम ऐसा नहीं है तुम मेरा समाल कभी न सक्षार हो मैरे साथ कभी निकर सकते ने ने अभी बिछ में काट उ मत तो क्या और felt का उसे हो दो बच्ची की मा तिन बच्ची की माँ लेकिन वह घर निभाते हैं चायाह आप अलू अरता को चिरं जी वह देखो जितने भी हीड है देखो मैश, बाबू, ममूटी, जितने भी हिरो देखो, रजनी कान सर, यह अपनी बीविये बच्चों को नहीं चोड़ते और बाहर जाके मूँ भी नहीं मारते, इसलिए इनकी बीवियों की दुआ लगती है और यह सुपर डुपर मेगा स्टार बंते, यहाँ पे तो एक हिरो इन कि हमारे मैं बॉली वुड की बुराई नहीं कर रही हूँ, मैं उन स्टारों की बुराई कर रही हूँ, जो बीवी घर में होते हुए भी बाहर जाके मूँ मारते हैं, और आमेर खान की तो बिलकुल बात नहीं कर रही हूँ, मैं